दोस्तों आज की वीडियों हम जानेंगे कि एजॉस फैन के कनेक्शन किस तरह से कहे जाते हैं तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यह देखिए एजॉस की टीन लोबे यानि टीन वायरे निकली हुए हैं इसमें एक पीली, नीली और काली तो चलिए सबसे पहले इसमें से कौमन कौन सी है और रनिंग कौन सी है सबसे पहले हम किनी दो वायरों में सिरीज लगा के देखिए दोस्तों नीली और पीली वायरों पे सिरीज लगाने पर बलब बहुत ही जादा कम जल रहा है अब हम पीली और काली पर लगा के देखते हैं यह देखिए दोस्तों काली और पीली पर लगा के दिखते हैं ये देखिए नीली और पीली पर बलब बहुत जादा कम जल रहा है लेकिन जब हम काली और पीली या काली और नीली पर लगाते हैं तो दोनों पर बलब तेज जल रहा है इससे हमें ये पड़ा लगता है कि दोस्तों काली जो है वो हमारी common है यानि मेन है एक बार फिर हम बहुत अच्छी तरीके से चेक करेंगे ये देखें दोस्तो नीली ओपीली पर बलब तेज जल रहा है इससे हमें ये परदा लगता है कि ब्लेक वायर जो है वो हमारी कमन है यानि मेन है और नीली ओपीली हमें कंडेंसर में लगानी है आएए फु कर दिए बलब देखें से जल झाएए ये इसका है रहा है कि बार नीली ओपीली ओपीली उहता है लगता है कि रख़ ज़ दोगता झालाई अज़ा दोस्तों स्रीस का एक तार हम एज्जास में की में यानी common पर जोड़ देंगे और सुसरीस का दूसरा तार हम condenser के किनी दोनों तारों में से किसी एक पर लगाकर चेक करेंगे यह देखे दोस्तों नेली ढार पर लगाने पर एज्जास में उल्टा चल रहा है अब हम पीली वायर पर लगा के चेक करेंगे पीली वायर पर देखिए फेन हमारा सीधा चल रहा है अब हम मेन का दूसरा तार पीली वायर पर देंगे दूस्तों अब हम मेन का एक तार बलेक वायर यानी काली वायर पर देंगे और मेन का दूसरा तार पीली वायर पर देंगे जिस पर हमारा एजास फेन सीधा चल रहा है यानी सामने की तरफ हभा दे रहा है दोस्तों अब आप बहुत अच्छी तरीके से समझ गए होंगे कि एजास्ट फेन के कनेक्शन किस तरह से किये जाते हैं अब हम इसकी पूरी तरीके से फिटिंग करके देखेंगे तो आएजे जानते हैं एजास्ट फेन की पूरी तरीके से फिटिंग किस तरह से किरते हैं दोस्तों अब हम कनेक्शन की एक में लीड एजास्ट फेन के बाहर निकालेंगे में लीड की एक तरह हम एजास्ट फेन की में वायर यानि कामन में जोड़ेंगे और में लीड की दुसरी तरह हम कंडेंसर की पीली वायर में जोड़ेंगे कनेक्शनों पर बहुत अच्छी तरीके से हम टेपिंग करेंगे दोस्तों जोइंडों पर टेपिंग बहुत अच्छी तरीके से करना है कर दोस्तों जोड़ेंगे कर दोस्तों जोड़ेंगे झाल झाल दोस्तों एजाज़ फेन को हमने पूरी तरीके से फीट कर दिया है अब हम एजाज़ फेन की मैन वायर में कनेक्शन करके देखेंगे कि हमारा फेन सीधा चल रहा है ये उल्टा ये देखें दोस्तों फेन हमारा बिल्कुल सीधा चल रहा है और हवा भी बहुत अच्छी दे रहा है दोस्तों एजॉस फेन को अभी हम सिरीज पर चला रहे हैं जब हम इसको डायरेक्ट चलाएंगे तो ये और भी बहुत तेज हवा देगा I hope हमारी वीडियो आपको पसना आई होगी